हेलो गाइज, वेलकम बैक तुटी चैनल, में नाम है पुछ शाब देख रहे हैं, विकम टेक्स, एन गाइज, हिएर विएफ दो ऑल न्यू होंडा SP125, SP125 की पूरी वेरियंट खड़ी हुई है यहाँ पे, एक गाइज मिसिंग है, वो भी मैं आपको दिखा दूँगा अभी, और एप्रॉक सभी वेरियंट खड़ी हुई है, इसका आप लोग प्राइज रिव्यू करने वाले हैं, और कलर रिव्यू करने वाले हैं, कि सभी वेरियंट में आपको कैसा ग्राफिक्स मिलता है, क्या प्राइज पर जाता है, और यहाँ पर आपके सामने बाई, दोनों ही वेरियंट खड़ी हुई है, अपनी Drum Index, यहाँ पर आप देख रहे हैं, यह भी वेरियंट एग्स वाला, उदर Drum वेरियंट, तो यह सभी काम लोग फूल डीटेल रिव्यू करने वाले हैं, कलर गाफिक्स, प्राइजिंग, वेरियंट और क्या यहाँ पर डिफ्रेंस मिलता तो चलिए गाइज बिना देरी के इस रिव्यू काम लोग स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले आपके सामने खड़ी हुई है, इधर अपनी Hyundai SP125 की टॉप मोडल आप बोल सकते हैं, डिक्स वेरियंट, और इसमें आपको कोई यह है, जहाँ पर आपको कोई भी ग्राफिक्स सा लोग चाहिए, तो वो अपने भाई, Hyundai SP125 मैट गेग कलर ऑप्शन पर आ सकते हैं, तो सबसे पहले इसके अगम लोग फ्रंट पोफाइल से स्टार्ट करते हैं, तो कुछ ऐसी इसकी और और फ्रंट की पोफाइल देखने को मिल जाती है, जहाँ पर आपको LED headlamp मिलता है, turn 18 inches of alloy wheel और गाइस सभी में आपको सेम alloy wheel मिलते हैं, सेम tire profile देखने को मिल जाती है, बागी यहाँ पर आप देखने है, तो सभी वेरियन में आपको 11.2 liter की fuel tank capacity मिल, यहाँ पर होंडा की 3D आपको branding देखने को मिल जाती है, SP125 की branding मिलेगी जो की sticker है side panel पे, एन गाइस कुछ ऐसी city state में vary कर सकता है तो अगर आप लोग different city state में रहते हो तो comment सेसे में बता देजा मैं आपको भाई बता दूँगा city का ना mention कर दीजेगा बागी यह था अपना पहला color option mad gray color जहां पर कोई भी आपको ग्राफिक्स वेगारा नहीं मिलता है और यह tau variant था जहां पर आपको 130 mm का drum brake मिल ला है और गाइस यह इसकी और फ्रंट पोफाइल एक चीज में आपको confirm कराना चाहता हूं सभी वेरियन में आपको सेम टर्लाइट इंडिकेटर लाइटिंग का सेटप suspension इंजन में पावर एंटॉक टायर पोफाइल यह सभी चीजे सेम मिलती है और सभी वेरियन मे देखने को मिलेगी जो कि अभी मैं आपको दिखा देता हूं और यहां पर देखेंगे गाइस तो आपको इसकी लूप पर जाती है कुछ ऐसी SP 125 की ब्रांडिंग सेम में आपको भाई ब्लैक कलर बॉडी कलर के साथ ग्रे कलर रेड कलर का यहां पर ग्राफिक्स मिलता है और रियर पोफाइल से देखने है कुछ ऐसी रियर पोफाइल से निकल के आ जाती है इसकी प्राइस अपने SP 125 की प्राइस थी एक चीज का ध्यान रखेएगा प्राइस ड्रम बेरियन की जितने कलर ऑप्शन है डिक्स बेरियन के जितने कलर ऑप्शन है सभी की आपको सेम देखने को मिलती है तो इसका प्राइ现在 सब्सकते हैं तो इसका प्राइज अलग होगा सब्सके मिलता है उप है प्राइस अपने तीसरे ब्लू Color जहां पर सबसे अदा पहले यही देखती थी जिसमें आपको यह कलर ऑप्शन साथ ग्राफिक्स मिलता है यह रोड पर का प्रेजन्स रहता है वह अच्छा बना देता है तो आपके सामने यह खड़ी हुई है यह कलर ऑप्शन आपको ऐसे अच्छे रखने वाली है भाई बाकि यहाँ पर पूरा प पड़ेगी एक्षो रूम यहाँ पर आपको ग्राफिक्स पर जाता है ग्रें ग्रीन कलर से और सभी वेरियंट के साथ आ रही है मतलब 2023 की बिल्कुल लेटेस वेरियंट है सभी आप जो ग्री कलर देखे हैं बॉड़ी कलर ब्लैक के साथ रिट के ग्राफिक्स सभी का ग्या सभी यहांअब ग्राफिक्स पर और देख रहूंगे लेकिन इसका ग्राफिक्स का अपको डिखे रहे है तो अलग सभी ठाफिक्स पर आपको ब्ल्के अपको ब्रियंट खटी तीं यह तो कि पर रही हो जायगा Khasya चैने बब सामने अब इसकी बाद इसके बेच को मैं आप अपने प्रास्त रेट यह भाई मतलब काफी ज़्यादा आई कैचिंग है और काफी ज़्यादा बढ़ी हां रोड पेजेंस इसका रहने वाला है पूरा बॉडी कलर इसका रेड कलर का देखने को मिलता है और यह साथ गाई आपको रेड एंड वाइड कलर की ग्राफिक्स मिल अपने नेक्स कलर ऑप्शन के उपर अपना आता है बाई मैड कलर में फ्लू कलर यह भी काफी ज़दे बढ़िया लगता है और यहां पर ब्लू कलर के साथ यह ब्लाक और वाइट कलर की ग्राफिक ज़दां बढ़िया लग रही है तो अलग सभी पूरा कलर मतलब हाड इसमें light आ जा रहा है अपना white and hard आ जा रहा है अपना dark blue तो यह काफी पढ़िया हो जा रहा है यहां पर आप देख रहे हैं तो इसमें भी आपको सेमी स्पेसिफिकेशन मिलते हैं light बगरा को देख रहे हैं यहां पर हैलोजन अपने turn light indicators आते हैं LED यहां पर head lamp आ जाता है बा and pricing और गाइज कुछ ऐसी इसकी आपको rear की पुरी लूप मिल जाती है and seat guys यहां पर आपको सब में flat मिलती है सब में 11.2 liter की fuel tank capacity आती है सभी में guys आपको 124 CC का अपना air code fi BS6 phase 2 engine मिलता है single cylinder और सभी में guys आपको 5A speed manual transmission मिल जाता है और सबका ही mileage वगरा सब चीज से मिलता है खाल आपको पुरी डीटेल समझ में आ गई होगी अपनी FSP 125 के related सभी variants के आपको पुरी जानकारी पूरे graphics मालूम चल गई होगी बागी कोई चीज मिस हो जाता है तो comment section में भाई मुझे बता दीजेगा मैं आपको reply दे दूँगा और वीडियो अच्छी लगी तो इसको like कर चैनल पर नहीं तो इसको subscribe कर दीजेगा ऐसी बाइक से इंट्रेस्टिन इव्यू अपडेट एंड कमपरीजी हमेशा पाने के लिए मिलते गैस नेक्स वीडियो साथ तेल देन टेक केर बाबाए